हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 10 के Question Paper Design 2022-23 का जो सेशन है उसके लिए, ठीक है। हिंदी का जो पेपर है, मतलब पेपर डिज़ाइन है, आज की इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे। हिंदी के अंदर कैसे क्वेश्चंस, क्या-क्या चीज़ें आने वाली हैं, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आने वाली हैं इस वीडियो को देखने के बाद में, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। अगर आपको question paper design, previous year question paper और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह जो है ये पीडीएफ डाउनलोड करनी है इन चीज़ों की, तो वो सा-, हरियाणा बोर्ड के लिए स्पेशली, तो ये सारी चीज़ें वेबसाइट पे लिख रखी है मैंने। गूगल पे सर्च कर सकते हो C C L chapter dot com, ठीक है। गूगल पे लिख लोगे ना CCL Chapter लिखना, मिल जाएगी वेबसाइट। और वहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में जाओगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। ऊपर मेन्यू बना रखा है हर चीज़ के लिए अलग अलग से, दिक्कत ना हो तुमको ढूंढने में बिल्कुल भी। चलो अब शुरू करते हैं। और हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है, जो भी वीडियो मैं बनाता हूँ ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या Question Paper Design, वो सारे आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगे, धक्के खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको फिर। तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ आपको, तो आपको सुविधा रहेगी। अब शुरू करते हैं हिंदी के पेपर एनालि-, पेपर डिज़ाइन को कि कितने मार्क्स में क्या-क्या क्वेश्चन आएंगे। तो हिंदी का जो पेपर रहेगा वो हमारा रहेगा 3 आवर्स का और टोटल 80 मार्क्स का जो क्वेश्चन पेपर आएगा हमारे पास में, उसके अंदर जो है टोटल 39 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। अब वो क्वेश्चन किस हिसाब से डिवाइडेड है वो देख लेते हैं। टोटल क्वेश्चन रहेंगे हमारे पास 39, उनमें से एसे टाइप क्वेश्चन, एसे का मतलब होता है लेंथी क्वेश्चन, जो बड़े क्वेश्चन होते हैं, तो वो आएंगे 5 क्वेश्चंस। अब यहाँ पे 5 क्वेश्चंस के अंदर देखो कैसे कैसे एलोकेट किया गया है, पाँच इन, दो इंटू पाँच, ठीक है, जो कि 10 नंबर का होगा, यानी कि 2 क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन आएंगे 5-5 नंबर के, तो वो 10 नंबर आपको ऐसे देंगे। 3 इंटू फोर जो कि आपके 12 नंबर के होंगे, दोनों में बड़े बड़े लिखने हैं। मतलब इस ऐसे टाइप का, मतलब यहाँ पे ये मत सोचना कि भाई बुक से आएंगे ये क्वेश्चन, ऐसा नहीं होता। ये आपका ग्रामर से हो सकता है, ये आपका जो है, मतलब वैसे तो मैंने पूरा पेपर ही दिखा दिया था आपको कि कैसे कैसे क्या क्या आता है। ये जो है ना आपका जीवन परिचय भी इसी के अंदर आएगा, और उसके बाद में जो है आपकी व्याख्या करनी है ना, वो सारी चीज़ें आएंगी। ये जो तो पाँच इंटू दो करके देख रहे हो ना तुम, ये प्रोबेबली व्याख्या वाला पोर्शन रहेगा हमारा, कि जो पाठ कहानी वाला पोर्शन होता है उसमें से भी जो है व्याख्या वाला, मतलब व्याख्या करनी होती है, और दूसरे वाले में से तो ऐसे जो क्वेश्चन लेंथी क्वेश्चन जो होते हैं, वो मतलब पहरा लिखना हो गया, ये क्या होता है निबंध लिखना हो गया, ये सारी चीज़ें कुल मिला के जो है आपका 22 नंबर का रहने वाला है, वो बड़ा पोर्शन, बड़ा लिखना है जिसमें ज़्यादा लिखना है। उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन सिर्फ 2 आएंगे और 3 नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा हमारा, 6 नंबर हमको ऐसे मिलने वाले हैं। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप 15 क्वेश्चन हमारे पास आएंगे, 2 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा एक, और 30 नंबर हमको यहाँ से मिल जाएंगे। अब जो हम ऑब्जेक्टिव की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये वो चीज़ें होती है जहाँ पे नंबर मिलते ही मिलते हैं, फ्री फंड के बढ़ रहे होते हैं। तो यहाँ पे टोटल 22 क्वेश्चन हमें देखने को मिलेंगे, जिसमें 16 तो होंगे एमसीक्यूज और 6 क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के। मतलब भाई फ़र्क क्या होता है यार, मजाक बना रही हो ये लोग तो। चलो कोई ना, जो भी है, देखो 16 एमसीक्यू जो है ना, उसके अंदर क्या होगा, ये आपकी कहानी जो किताब है ना, जो क्षितिज की किताब है उसमें से आने वाला है। तो उसमें से आठ नंबर का तो कविता वाला पोर्शन है, उसमें से आठ एमसीक्यू आएंगे और आठ एमसीक्यू आएंगे दूसरे वाले पोर्शन से। और ये छह ऑब्जेक्टिव, छह क्वेश्चन जो ऑब्जेक्टिव टाइप बता रहे हैं, दूसरे क्वेश्चन होंगे वन वन मार्क्स के जो क्वेश्चन होते हैं ना, या आपकी ग्रामर हो गई या वो चीज़ें, तो उधर से जो भी क्वेश्चन बनेंगे एडिशनल क्वेश्चन, वो बाकी एक क्वेश्चन रहेंगे वन वन मार्क्स के, उनको भी ये लोग इसी में कंक्लूड करवाते हैं। क्योंकि देखो यहाँ पे पाँच नंबर के क्वेश्चन है, पाँच के या चार के, यहाँ पे तीन के, दो के, और यहाँ पे होते हैं one marks question. One marks में ऑब्जेक्टिव भी हो सकता है, मतलब सिंपल क्वेश्चन भी दे सकते हैं, एमसीक्यू भी दे सकते हैं, सारी चीज़ें इसी में कंक्लूड करते हैं लोग। तो ये टोटल ये पोर्शन रहने वाला हमारा बाईस नंबर का, बाईस में से सोलह नंबर तो ये मस्त है, बिल्कुल से आराम से मिलेंगे तुमको। और उसके बाद आगे वाले ग्रामर वगैरह आ गई तो भाई लटक गए तुम, फिर अटक जाओ तो तुम्हें सोचना है फिर करना क्या है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अब आगे देखते हैं तो कौन से पोर्शन से कितना आने वाला है। सबसे बड़ा डाउट तो ये रहता हमारा। अब की बार एक तो नई किताब दे दी हमको नैतिक शिक्षा करके, ऊपर से वो याद नहीं हो रही। देखो जि-, जिसको दिक्कत आ रही है नैतिक शिक्षा वाली किताब में, तो उनके लिए मैंने वीडियो बना रखी है, पूरी बुक की एनालिसिस एक वीडियो में बना रखी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में आंसर भी बता रखे हैं। तो अगर आपको वो वाली वीडियो देखनी है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लेना, ठीक है, बना रखी है वीडियो ऑलरेडी, तो देख लेना आपको। अब यहाँ पे देखते हैं ग्रामर वाला पोर्शन। ग्रामर में होता है बहुत, मतलब बहुत सारा कचरा होता है, संधि, उपसर्ग, प्रत्यय, वाच्य, समास, विलोम, पर्यायवाची, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, शब्द, पद, पदबंध, वाक्य, विकारी, अविकारी शब्द, अनेकार्थी शब्द, अयोगवाह, अलंकार, छंद, इतने सारे गांव में से ये पंद्रह नंबर का आने वाला है, समझ लो भाई तुम, मतलब कुछ खास नहीं है ये। हाँ देखने को तो नंबर पंद्रह है, लेकिन ये इतना रटने बैठोगे ना जब तुम, तब पता लगेगा पंद्रह नंबर के लिए मैं कितना रट रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं तो क्षितिज काव्यखंड, इसमें से आएंगे पा-, आठ तो आएंगे बहुविकल्पी प्रश्न, यानी कि एमसीक्यू जो मैं कि मैं कह रहा था ना, दोनों में से, दोनों पोर्शन में से आठ आठ आएंगे। ये जो आपका काव्य खंड है यानी कविताओं वाला पोर्शन है वो आएगा टोटल अट्ठारह नंबर का, और जो कहानी वाला पोर्शन है वो आएगा सत्रह नंबर का, बराबर सा ही है दोनों का डिवीजन। अब देखो इसमें आठ नंबर के एमसीक्यू आएंगे, अर्थ, अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न आएंगे हमारे चार नंबर के, उसके बाद में सौंदर्य बोध संबंधी प्रश्न उत्तर वगैरह आएंगे चार नंबर के, यानी कि एक ही क्वेश्चन आएगा, ये आपको एक पहरा देंगे, उसमें से बताएंगे कि भाई इसका सौ-, काव्य सौंदर्य पर, प्रकट करो, भाव वगैरह वो चीज़ें पूछते हैं। रचनात्मक जीवन मूल्य संबंधी प्रश्न वो आएंगे दो नंबर के, ठीक है। अब सेम सा ही रहेगा ऐसा इधर की साइड में बहुविकल्पी प्रश्न आठ नंबर के, लेकिन लेखक परिचय ये जरूरी होता है, बहुत सारे स्टूडेंट तो इसी में अटक जाते हैं भाई कि लेखक परिचय कहाँ से आएगा, इस वाले से कि इस वाले से, तो इस वाले से आएगा, ठीक है, ध्यान रखना। क्षितिज गद्यखंड यानी कि कहानी वाले पोर्शन से आपका जीवन परिचय आएगा चार नंबर का। अर्थग्रहण संबंधी प्रश्न आएंगे तीन मार्क्स के, और जीवन मूल्य संबंधी प्रश्न हमारे आएंगे दो नंबर के। वो पेपर देखोगे ना सैंपल पेपर, उसमें आपको सारा आइडिया लग जाएगा कैसे कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। कृतिका आती है दस नंबर की, जो कि हमेशा से फिक्स रहा है इनका, तो दो इंटू पाँच करके दो, दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं पांच क्वेश्चन, ठीक है, तो दस नंबर यहाँ से मिलेंगे। निबंध और पत्र आते हैं आपके दस नंबर के, जिसमें पाँच इंटू दो करके है, यानी कि पाँच, पाँच नंबर का क्वेश्चन होता है और दो ही क्वेश्चन होते हैं आपके पास में, ठीक है। यानी कि पाँच नंबर का निबंध आएगा, पाँच नंबर का आएगा पत्थर। जिस जिसको नहीं आइडिया है पत्थर और निबंध के बारे में, भाई मैं सिंपल सिंपल शब्दों में बता देता हूँ तुमको। वैसे तो मैंने ग्रामर की पूरी ग्रामर की एक वीडियो बना रखी है आपके लिए, प्लेलिस्ट में देख लेना अगर नहीं देखी है तो। उसमें मैंने पूरा बताया कि कौन कौन से टॉपिक है जिनमें से आप नंबर ला सकते हो, किनमें से आप नंबर नहीं ला सकते, जो कि आपको हार्ड ही लगने वाले हैं। तो देखो निबंध वाले में से कुछ कुछ टॉपिक है, जैसे कि दीपावली वाला हो गया, विज्ञान वरदान अभिशाप, मेरा प्रिय कवि और अनुशासन, सदाचार वाला अनुशासन एक ही टॉपिक होता है ये। तो ये जो टॉपिक है ना, ये जरूर से याद कर लेना। और इनमें से जो है निबंध आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कई सारे निबंध देता है, प्रोबेबली पाँच निबंध के टाइटल देंगे वो आपको, पाँच में से एक करना रहता है, उनमें एक ना एक मिल ही जाता है इनमें से, तो उनको पढ़ लेना कहीं आप अपने पास से टेपने के चक्कर में हो। और पत्थर की बात करें तो पत्थर में दो ही टाइप के पत्थर लिखने आएंगे, एक तो मित्र को पत्थर लिखो, एक मुख्याध्यापक को पत्थर लिखो। तो उनका जो बीच वाला पोर्शन है वो अपने पास से बनाना पड़ सकता है आपको, क्योंकि वो रैंडमली कुछ भी पूछ ले रहे हैं। लेकिन पत्थर हमेशा मित्र या मुख्याध्यापक को लिखना रहता है, तो ऊपर वाली हेडिंग जो होती है ना और नीचे वाला जो एंडिंग होता है, तो उसको आप अच्छे से याद कर लेना, उसमें कहीं गड़बड़ ना हो। बीच वाला तो आपको मेरे को पता है सबको बना के ही लिखना पड़ेगा, उसमें आप कुछ नहीं कर पाओगे। बट हाँ, बनाना ईजी होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है, बना लेते हो तुम लोग। लेकिन ऊपर वाले में गड़बड़ कर देते हो तो ध्यान रखना, ऊपर नीचे के भी दो नंबर मिलेंगे आपको, तो तीन नंबर का नीचे वाला पोर्शन है तो ध्यान रखना ना दो नंबर तो ना कटे आपके कम से कम। और नैतिक शिक्षा आएगी दस नंबर की, यानी कि दो इंटू पाँच करके ही आ रहे हैं इसके क्वेश्चन भी, तो दो दो नंबर के पाँच क्वेश्चन नैतिक शिक्षा से मिलने वाले हैं आपके, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका पूरा पेपर रहेगा। मैंने आपको मेन मेन सी चीज़ें बता दी हैं कि मार्क्स किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड है। और अगर आपको पेपर्स देखने हैं तो सैंपल पेपर वेबसाइट पे अपलोडेड है, तो वहाँ पे जाके पेपर की पीडीएफ डाउनलोड करके देखो कि पेपर कैसा कैसा आने वाला है उसको। हाँ, एक और चीज़ बता देता हूँ तुमको, जो है ना अब की बार आपने सेट सुना होगा, सेट आते हैं पेपरों में, set A, set B, set C, set D. अब की बार ऐसा नहीं होने वाला, अब की बार सिस्टम बदल दिया है। अब की बार सेट को, सेट का जो नाम है ना, नामकरण बदल दिया गया है, उसको लिखा गया है कोड करके, ठीक है। यानी कि कोड आएंगे अब की बार, set A B C D नहीं है, कोड करके है, कोड ए कोड बी ऐसे। और अब की बार सुनने में आ रहा है कोड ए और कोड बी ही आएगा, बस दो ही कोड आएंगे, चार कोड नहीं आएंगे। तो थोड़ी सी मदद भी हो जाएगी आपकी, फायदा भी रहेगा। लेकिन हाँ, फिर भी अच्छे से प्रिपेयर कर लेना आप लोग। और पेपर जो कोड ए और कोड बी है ना, सैंपल पेपर haryana board के, वो मैंने वेबसाइट पे अपलोड कर रखे दोनों कोड, तो उनको डाउनलोड करके और प्रैक्टिस कर लेना, उनको सारों को पूरे पेपरों को सोल्व कर देना, इन दोनों कोड को सोल्व कर देना। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप उठा के डाउनलोड कर लेना पीडीएफ साइट पे से, और वहाँ से जो है ना उनको भी सोल्व कर डालना। मतलब मैंने दो हज़ार सत्रह से जो भी पेपर हुए ना, सत्रह और उसके बाद ये सारे पेपर पीडीएफ में दे रखे हैं आपको, तो उनको जो है बस डाउनलोड करो, पेपर को सोल्व करो। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, आप सिर्फ पेपर पेपर सोल्व कर दोगे ना सत्रह से लेके और ये दो हज़ार बाईस के सैंपल पेपर तक जो मैंने वेबसाइट पे प्रोवाइड करा रखे हैं, आपके अस्सी परसेंट मार्क्स कहीं नहीं जाने वाले, अस्सी परसेंट उनके अंदर से ही आ जाएंगे। बस आपका, आपकी ड्यूटी है फिर वो सोल्व करने की। जाओ यार वेबसाइट पे पीडीएफ आपके लिए बनाई है स्पेशल, मैंने तो ऐसे कंप्यूटर में रख रखी थी, मैं कहा चलो अपने काम आएगी, पेपर में इंपॉर्टेंट बनाएंगे वो करेंगे, बट फिर मेरे को ध्यान आया यार आपके भी तो काम आ सकती है वो, आप खुद भी तो ट्राई कर सकते हो वो चीज़।
अगर वीडियो कहीं नहीं मिलती कोई दिक्कत नहीं है, आप उनको ट्राई करो। और नैतिक शिक्षा के लिए मैंने वीडियो बना रखी है, प्लेलिस्ट में देख लेना, उससे आपको नैतिक शिक्षा का भी आइडिया लग जाएगा। वैसे बुक का सोल्यूशन किसी चैप्टर में डाउट है नैतिक शिक्षा में तो वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।